Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Reincarnation of Businesswoman at School. Chapter 571 to 580। एक बार जब तांग युनफान ने सुना कि गुमान मिल गया है तो उसे राहत मिली और उसने काव्या से अधिक विवरण नहीं पूछा। बाद में टैंग युनफान ने अपनी कार दुर्घटनास्थल पर छोड़ दी और लेंग शाउटिंग की कार में बैठ गया, जिसे फिर क्वान मिंकाई कहा गया। क्वान मिंकाई तब हैरान रह गए जब उन्होंने देखा कि फोन करने वाला तांग युनफान था। टैंग युनफान ने उसे कार वापस चलाने के लिए कहा, फिर क्वान मिंकाई के कुछ कहने से पहले ही कार काट दी। वापस बुलाए बिना क्वान मिंकाई जल्दी में तांग युनफान की कार को वापस चलाने के लिए चला गया। काफी देर बाद तांग युनफान को एहसास हुआ कि कार में कोई और व्यक्ति था। निंगनिंग, यह है, तांग युनफाना ने पूछा। ओह, वह मेरा दोस्त है, लेंग शाउटिंग, काव्या ने कहा, लेकिन उसे यह नहीं बताया कि लेंग शाउटिंग उसका प्रेमी था। आपसे मिलकर अच्छा लगा मिस्टर तांग, लेंग शाउटिंग ने कहा। तांग युनफान उनके भावी ससुर थे, इसलिए निस्संदेह उन्हें यथासंभव विनम्र होना चाहिए। आपसे मिलकर अच्छा लगा मिस्टर लेंग, तांग युनफान ने कहा। उसने काव्या के साथ अपने रिश्ते के बारे में आगे नहीं सोचा। कुछ देर की चुप्पी के बाद तांग युनफान ने अचानक कहा, निंगनिंग, मुझे सब कुछ याद है। काव्या एक क्षण के लिए अवाक रह गई। टैंग युनफान को अंततः गुमान की याददाश्त वापस आ गई। उसे खुशी से रोने का मन हो रहा था। बहुत बढ़िया, यह बहुत बढ़िया है, उसने कहा। निंगनिंग, मुझे बहुत खेद है, तांग युनफान ने उससे माफी मांगी। हालांकि उसने पहले काव्या से माफी मांगी थी, लेकिन उसने ऐसा काव्या के जैविक पिता के रूप में नहीं बल्कि तांग युनफान के रूप में किया था। वे एक उपनगर में थे, जबकि अर्थ नाइट क्लब शहर में स्थित था और लंबी दूरी पर कई ट्रैफिक लाइटें थीं, इसलिए उन्हें अर्थ नाइट क्लब में पहुंचने में आधे घंटे से अधिक समय लगा। किरिन गिरोह, जब वे पहुंचे तो तांग युनफान ने भौहें चढ़ा दी। हाँ, किरिन गिरोह के कई सदस्यों ने मेरी मां का अपहरण कर लिया है, लेकिन वे गिरोह में महत्वपूर्ण व्यक्ति नहीं है और उन्होंने बस किसी और के पैसे ले लिए हैं। किरिन गैंग का मुखिया और मैं अजनबी नहीं है और वह मेरी मदद करने को तैयार है। चिंता मत करो, मेरी मां सुरक्षित है, काव्या ने कहा। क्या क्यूई तियानलिन आपकी मदद करने को तैयार था? तांग युनफान आश्चर्यचकित था। क्यूई तियानलिन अपने अहंकार, क्रूरता और शीतलता के लिए कुख्यात था और केवल कुछ ही लोग उससे दोस्ती कर पाते थे। तांग युनफान उससे डरता नहीं था, लेकिन उसके साथ संघर्ष करने में अनिच्छुक था। लेंग शाउटिंग को भी थोड़ा असहज महसूस हुआ जब काव्या ने कहा कि क्यूई तियानलिन उसकी मदद करने को तैयार था, लेकिन उसने कुछ नहीं कहा। शूटिंग, कृपया यहाँ मेरा इंतजार करें। काव्या नहीं चाहती थी कि लेंग शाउटिंग क्यूई तियानलिन से मिले, क्योंकि उनके बीच लंबे समय से दुश्मनी थी।
अब वह बस इतना करना चाहती थी कि जितनी जल्दी हो सके गु मान को उठाकर घर चली जाए। जरूर, लेंग शाउटिंग ने समझा कि यह क्यूई तियानलिन से मिलने का सही समय नहीं है, इसलिए वह सहमत हो गए। उसके बाद काव्या और तांग युनफान ऊपर गए। वे उसी निजी कमरे में गए जहां काव्या ने पिछली बार क्यूई तियानलिन के साथ जुआ खेला था। पांच मिनट पहले गु मन को इस निजी कमरे में भेजा गया था। वह शारीरिक रूप से घायल नहीं थी, लेकिन यह अपहरण उस पर गहरा मानसिक घाव छोड़ जाएगा। जब वह पकड़ी गई तो उसे असहाय महसूस हुआ और उसने सोचा कि वह मरने वाली है। अप्रत्याशित रूप से आधे घंटे पहले कई असभ्य पुरुष जो उसे यहाँ लाए थे, उन्होंने अचानक उससे विनम्रता से माफी मांगी और यहाँ तक कि उनसे उन्हें माफ करने की भीख मांगी। शुरुआत में गु मन बहुत भ्रमित था। हालांकि उन्होंने उससे माफी मांगी, फिर भी वह काफी घबराई हुई महसूस कर रही थी। थोड़ी देर बाद एक घुसपैठिया आदमी ने उसे बताया कि वह काव्या का दोस्त था और काव्या ने ही उसे ढूंढने के लिए उसे बुलाया था। गु मन को राहत मिली, लेकिन वह चिंतित था कि उन्होंने काव्या को पकड़ने के लिए ऐसा किया। हालांकि उसने उससे काव्या को बुलाने के लिए कहने की हिम्मत नहीं की ताकि वह काव्या से बात कर सके। क्यूई तियानलिन को गुमन की चिंता का एहसास नहीं हुआ। उसने सोचा कि जब उसे गुमान मिली तो उसने अपना काम पहले ही पूरा कर लिया था और उसे सुरक्षित स्थान पर ले आया। जब काव्या और तांग युनफान एक साथ आए तो गु मन ने सदमे में अपनी आंखें गोल कर ली। दूसरी ओर टैंग युनफान ने गु मन को प्यार, देखभाल और अपराध बोध से देखा। वह जानता था कि गु मन को उसकी वजह से बहुत कष्ट हुआ है। क्यूई तियानलिन भी आश्चर्यचकित रह गए जब तांग युनफान, जो सिटी बी में एक प्रसिद्ध व्यक्ति थे, उनकी नजर में आए। जब तक वे एक साथ नहीं दिखे, तब तक उन्हें इस बात का एहसास नहीं था कि तांग युनफान और काव्या एक दूसरे से काफी मिलते जुलते थे। उनका रिश्ता क्या है? क्यूई तियानलिन को गपशप करना पसंद नहीं था, लेकिन वह उत्सुक था क्योंकि उसने काव्या की पृष्ठभूमि की जांच की थी और वह जानता था कि काव्या का जन्म एकल अभिभावक परिवार में हुआ था। क्या तांग युनफान काव्या के जैविक पिता है? क्या टैंग युनफान भी गु मन की वजह से यहाँ आई थी? किन तियानलिन ने सोचा कि उसे फिर से कुछ दिलचस्प मिल गया है। अध्यक्ष टैंग, स्वागत है, क्यूई तियानलिन ने तांग युनफान को बधाई दी। आपसे मिलकर अच्छा लगा, तांग युनफान ने कहा। ठीक है, उन्होंने मुझे सब कुछ बता दिया है। यह झांग योंगजुन नाम का एक आदमी था जिसने उन्हें आपकी मां और आपका अपहरण करने के लिए पैसे दिए थे, लेकिन आप सिटी बी में नहीं थे, इसलिए उन्होंने आपकी मां को पकड़ लिया, क्यूई तियानलिन ने काव्या से कहा। झांग योंगजुन? न तो तांग युनफान और न ही काव्या ने इस नाम के बारे में सुना था और उन्हें जल्द ही एहसास हुआ कि उस आदमी को एक बिचौलिया बनना था जिसे किसी और के लिए गुमान का अपहरण करने के लिए भी भुगतान किया गया था। मुझे लगता है कि आपने पहले ही उन चार बेवकूफों को एक अविस्मरणीय सबक सिखा दिया है जिन्होंने आपकी मां का अपहरण कर लिया है और वे अब आपके भी हैं, क्यूई तियानलिन ने कहा। उसने काव्या के साथ अच्छे संबंध बनाए रखने की योजना बनाई, इसलिए वह उनकी रक्षा नहीं करेगा। हालांकि उन हुड़दंगियों ने तुरंत जमीन पर घुटने टेक दिए और उससे विनती की, कृपया हम ऐसा दोबारा नहीं करेंगे। क्यूई तियानलिन ने उन्हें नजरअंदाज कर दिया। तांग युनफान और काव्या भी उन्हें वापस भुगतान करने के लिए दृढ़ थे। कृपया अभी के लिए मेरी मां के साथ चले जाए। काम पूरा होने के बाद मैं आपसे मिलूंगी, काव्या ने तांग युनफान से कहा।
वह नहीं चाहती थी कि गु मन हिंसा देखे। जरूर, टैंग युनफान समझ गया कि काव्या नहीं चाहती थी कि गु मन हिंसक दृश्य देखे। काव्या गु मन के पास चली गई, लेकिन गु मन अभी भी सदमे में था, इसलिए नहीं कि तांग युनफान जाग रहा था, बल्कि इसलिए क्योंकि उसने उसकी आंखों से कुछ परिचित देखा जैसे कि वे अठारह साल पहले के थे। क्या उसकी याददाश्त वापस आ गई? गु मन उत्साहित हो गया, लेकिन अचानक बेहोश हो गया। माँ काव्या ने तुरंत गु मन का समर्थन किया और अपनी जादुई शक्ति गु मन के शरीर में डाल दी। आदमी टैंग युनफान भी दौड़कर आया और गु मान को अपनी बाहों में पकड़ लिया। वह चिंतित था और थोड़ा घबराया हुआ था। लाओ गो, देखो, क्यूई तियानलिन ने एक व्यक्ति से कहा जो लगभग पचास वर्ष का था, फिर काव्या की ओर मुड़ा। लाओ गो एक डॉक्टर है। आप उसे अपनी माँ को देखने दे सकते हैं। धन्यवाद, काव्या ने कहा। गुप्त रूप से अपनी जादुई शक्ति उसके शरीर में डालने के बाद भी गुमान नहीं जागी, इसलिए लाओ गो को देखने देना कोई बुरा विचार नहीं था। लाओ गो उनके पास गए और गुमान की आंखों और दिल की धड़कन की जांच की। आपकी माँ बहुत डरी हुई थी, इसलिए उसकी वेगस तंत्रिका पर तनाव एक बढ़ गया था और बेहोशी दो अतालता के कारण हुई थी। तीन अतालता आपके दिल की धड़कन की दर या लय के साथ एक समस्या है। इसका मतलब है कि आपकी दिल बहुत तेजी से, बहुत धीमी गति से या अनियमित पैटर्न के साथ धड़कता है। हैरानी की बात यह है कि उसकी नाड़ी तेजी से स्थिर हो रही है और वह धीरे धीरे उनींदापन की स्थिति में प्रवेश कर रही है। जब वह उठेगी तो ठीक हो जाएगी, लाओ गो ने कहा। यह काव्या की जादुई शक्ति के कारण था कि गु मान की नाड़ी इतनी तेजी से स्थिर हो रही थी। यह सुनकर काव्या और तांग युनफान दोनों को राहत मिली। उसके बाद टैंग युनफान ने गुमान को अपनी बाहों में उठा लिया और बाहर घूमने लगा। दूसरी ओर काव्या ने सीधे उन गुंडों को देखा जिन्होंने गुमान का अपहरण कर लिया था, जिससे वे डर गए और उन्होंने तुरंत विनती की, मिस गु, कृपया कृपया हमें जाने दे। हम वादा करते हैं कि हम ऐसा दोबारा कभी नहीं करेंगे। मुझे बताओ, तुम झांग योंगजुन के बारे में कितना जानते हो? काव्या ने ठंडे स्वर में कहा। उन हुड़दंगियों के नेता ने कहा, मैं केवल इतना जानता हूं कि उसका नाम झांग योंगजुन है। वह अपने शुरुआती चालीसवें वर्ष में है। हम कई बार मिल चुके हैं, लेकिन मैं उनके बारे में ज्यादा नहीं जानता। किरिन गैंग किंग गैंग से अलग था और किरिन गैंग के सदस्य अपनी इच्छानुसार काम कर सकते थे। हालांकि यदि उन्होंने कोई परेशानी पैदा की तो उन्हें परिणाम स्वयं भुगतना पड़ा। अपहरण के बाद अगला कदम क्या था? काव्या ने पूछा। नेता ने कहा, उसने कहा कि उसे बुलाने से पहले हमें तुम दोनों का अपहरण करना होगा और वह इससे बाद में निपटेगा। काव्या ने कुछ देर सोचा। वह उत्सुक थी कि इस अपहरण के पीछे वाले व्यक्ति ने आगे क्या करने की योजना बनाई है। बहुत बढ़िया, आप वही कर सकते हैं जो उसने आदेश दिया है। अभी उसे बुलाओ, काव्या ने गुंडों के नेता से कहा। बाकी अगर तुम मुझे हरा सकते हो तो तुम सुरक्षित निकल सकते हो। काव्या ने वही किया जो वह आमतौर पर करती थी।
यदि वे उसे लड़ाई में हरा सकते तो वह उन्हें जाने देती। हम हम नहीं कर सकते, वे हुड़दंगी लगभग रो पड़े। यह बताना तो दूर की बात है कि काव्या सिर्फ एक युवा लड़की थी, उसका क्यूई तियानलिन के साथ भी घनिष्ठ संबंध था, इसलिए उन्होंने उसे चोट पहुंचाने की हिम्मत नहीं की। वह जो चाहे वही करो। क्यूई तियानलिन आलस्य से सोफे पर लेटा हुआ था, जैसे वह कोई शो देख रहा हो। वह समझ गया कि यह असंभव है कि वे जीते। चूंकि क्यूई तियानलिन ने ऐसा कहा, उन्हें काव्या पर हमला करना पड़ा। हालांकि इससे पहले कि वे काव्या को छू पाते, उन्हें कुछ ही मिनटों में हिंसक रूप से जमीन पर गिरा दिया गया। क्यूई तियानलिन को छोड़कर, जो इसे देखकर शांत रहे, बाकी सभी आश्चर्यचकित थे। काव्या के पास उन पर बर्बाद करने का समय नहीं था, इसलिए उसने जितनी जल्दी हो सके सजा पूरी कर ली। क्यूई, मुझे अभी भी कुछ और निपटाना है, इसलिए मुझे जाना होगा, लेकिन मैं इस आदमी को अपने साथ ले जाऊंगी, काव्या ने क्यूई तियानलिन से कहा। अलविदा मिस गु, और मुझे उम्मीद है कि हम अगली बार फिर से जुआ खेल सकेंगे। आमतौर पर क्यूई तियानलिन काव्या को इस तरह जाने नहीं देता था, लेकिन काव्या आज व्यस्त थी, इसलिए वह सहमत हो गया। हालांकि पिछली बार वह हार गया था, फिर भी वह एक राउंड जीतना चाहता था। जब तक आपके पास पर्याप्त पैसा है, क्यों नहीं, काव्या ने इतराते हुए कहा। मेरे पास केवल पैसा है, क्यूई तियानलिन ने भी अहंकार के साथ कहा। हालांकि एक बार जब उन्होंने यह कहा तो उन्हें लगा कि कुछ गलत है। काव्या ने ऐसा जानबूझकर कहा क्योंकि इसका मतलब था कि वह हारने के लिए अभिशप्त था। बहुत अच्छा, तो मैं अगली बार तुम्हारे पैसे लेने फिर आऊंगी, काव्या मुस्कुराई। क्यूई तियानलिन ने अपने होंठ खींचे। प्रमुख गुंडे ने भी काव्या के बाहर निकलने का अनुसरण किया और उसे उम्मीद थी कि उसके सहयोग के बाद काव्या उसे जाने देगी। काव्या के चले जाने के बाद लाओ गो ने क्यूई तियानलियन से पूछा, क्या वह लड़की वही है जिसने तुम्हें गोलियां बेची थी? हालांकि उसने पूछा, लेकिन उसके दिल में पहले से ही जवाब था। वास्तव में लाओ गो काव्या की प्रशंसा करते थे क्योंकि उनकी गोलियां वास्तव में प्रभावी थी, लेकिन उन्होंने लंबे समय तक इसका फॉर्मूला जानने की व्यर्थ कोशिश की थी। हाँ, क्यूई तियानलिन ने कहा। यह सुनकर लाओ गो को लगा कि काव्या कोई साधारण लड़की नहीं हो सकती। उसके पास जादुई गोलियां थी और वह कुंग फू मास्टर थी। इसके अलावा उसका तांग परिवार के साथ भी घनिष्ठ संबंध था। हालांकि उसका पारिवारिक नाम गु था और तांग युनफान का तांग था, वह जानता था कि वे उनके चेहरे से एक दूसरे से संबंधित थे। जब लेंग शाउटिंग ने गुमान को, जो बेहोश था, तांग युनफान की बाहों में ले जाते हुए देखा तो वह नाराज हो गया, क्योंकि उसने सोचा कि किरिन गैंग ने उसे चोट पहुंचाई होगी। वह बाहर निकला और तुरंत तांग युनफान के लिए कार का दरवाजा खोला। श्री टैंग, क्या हुआ? लेंग शाउटिंग ने चिंता से पूछा। ओह, सौभाग्य से आदमी ठीक है। वह तो डर के मारे बेहोश हो गई, अच्छी नींद के बाद वह ठीक हो जाएगी, तांग युनफान ने कहा। कुछ ही देर में काव्या उनसे मिलने आई। शूटिंग, कृपया उन्हें हुआफू हिल्स वापस ले जाएं, मुझे कुछ निपटने की जरूरत है, काव्या ने कहा। काव्या के पीछे अग्रणी गुंडे को देखकर वे जानते थे कि यह गुमन के बारे में था। यह बहुत खतरनाक है, तांग युनफान ने भौहें चढ़ा दी।
हालांकि वह जानता था कि काव्या कमजोर नहीं थी, आखिरकार वह अकेली थी। लेंग शूटिंग भी काव्या को लेकर चिंतित थी, लेकिन उसने उस पर भरोसा करना चुना। इसके अलावा काव्या ने एक बार जो ठान लिया तो उसका फैसला कोई नहीं बदल सकता था। चिंता मत करो, मैं ठीक हो जाऊंगी, काव्या ने कहा। अच्छा, तांग युनफान ने जोर नहीं दिया। ध्यान से, मैं करूंगी, काव्या ने कहा। जब लेंग शाउटिंग ने अपनी कार भगाई तो काव्या अग्रणी गुंडे की कार में चढ़ गई। फिर उसने तांग हाईफेंग को फोन किया और उसे बताया कि सभी लोग सुरक्षित हैं। यह सुनकर तांग परिवार के सभी सदस्यों को राहत मिली। ओ, आपके अंकल टैंग जाग रहे हैं और वह आपकी मां को खोजने के लिए निकल गए, टैंग हाईफेंग ने कहा। काव्या ने कहा, मैं उनसे मिली हूं और हम बस साथ थे। बहुत बढ़िया, तांग हाईफेंग ने कहा। क्या आप जानते हैं कि आपकी मां का अपहरण किसने किया? काव्या ने कहा, मैं वापस आने पर तुम्हें बताऊंगी। ठीक है, तांग हाईफेंग ने कहा। बीस मिनट बाद प्रमुख गुंडा काव्या को एक गोदाम में ले आया और काव्या के आदेश के अनुसार झांग योंगजुन को बुलाया। एक घर की दूसरी मंजिल पर एक अधेड़ उम्र का आदमी स्टडी रूम में पढ़ रहा था। ठीक इसी वक्त उसका फोन बजा। कॉल करने वाले का नाम देखकर उस आदमी ने जल्दी से जवाब दिया। कैसा है? हाँ, हमने उन्हें पकड़ लिया है, प्रमुख गुंडे हांग फेन ने कहा। बहुत अच्छा, मैं वहीं रहूंगा, आदमी ने कहा, फिर फोन रख दिया। उसके बाद वह तुरंत नहीं गया, बल्कि कॉल करने के लिए दूसरे फोन का इस्तेमाल किया। सब कुछ कैसा चल रहा है? हम अभी भी खोज रहे हैं, उन्होंने कहा। बहुत बढ़िया, बीस मिनट में पूर्वी गोदाम में मुझसे मिले। उसके बाद वह अध्ययन कक्ष से बाहर निकलकर तहखाने में चला गया। तहखाने में किराने के सामान के ढेर लगे थे, लेकिन किराने के सामान के अलावा एक आदमी कुर्सी से बंधा हुआ था और उसके पास दो लंबे भारी आदमी खड़े थे। अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने उस व्यक्ति की ओर देखा जो कुर्सी से बंधा हुआ था और उसके चेहरे पर बुरे भाव थे। झांग योंगजुन, तुमने आज जो किया है उसके लिए तुम्हें भुगतान करना चाहिए। यह पता चला कि यह अधेड़ उम्र का आदमी झांग योंगजुन नहीं था, वह आदमी था जो कुर्सी से बंधा हुआ था। झांग योंगजुन ने उसकी ओर देखा, लेकिन एक शब्द भी नहीं कह सका क्योंकि उसका मुंह बंद था। अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने झांग योंगजुन को संघर्ष करते हुए देखा, फिर गर्व से हंसा। क्या आप बात करना चाहते हैं? ठीक है, चूंकि तुम मेरी वजह से मरने जा रहे हो, मैं तुम्हें अपने अंतिम शब्द कहने दूंगा, उन्होंने कहा, फिर झांग योंगजुन के मुंह से सील हटा दी। दरअसल झांग योंगजुन और अधेड़ उम्र का व्यक्ति एक दूसरे से काफी मिलते जुलते थे। झांग योंगजियान, मैं आपका जैविक छोटा भाई हूँ, तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो? झांग योंगजुन गुस्से में चिल्लाया। ओह मेरे छोटे छोटे भाई, झांग योंगजियान ने टेढ़े चेहरे के साथ कहा, हमारे माता पिता ने सब कुछ आप पर छोड़ दिया, लेकिन मैं उनका बड़ा बेटा हूँ और मुझे सब कुछ संभालना चाहिए था, आपको नहीं। उनके माता पिता ने जो किया था उसने झांग योंगजियान के दिल पर एक गहरा मानसिक घाव छोड़ दिया था और वह जो कुछ उनका था उसे वापस पाने के लिए कृतसंकल्प था। आप, झांग योंगजुन गुस्से में थे। हमारे माता पिता ने ऐसा इसलिए किया क्योंकि तुम्हें जुए की लत है और तुम कैसीनो में हर सिक्का खो दोगे। उनकी संपत्तियां मेरी होनी चाहिए और मैं उनके साथ जो चाहूं वह कर सकता हूं, झांग योंगजियान ने आवाज उठाई। हमारे माता पिता की संपत्ति आपकी कैसे हो गई?
वे अपनी संपत्ति जिसे चाहे उसे दे सकते हैं। झांग योंगजुन चिल्लाया। मैं उनका बड़ा बेटा हूँ और उनकी संपत्ति मेरी होनी चाहिए, झांग योंगजियान ने कहा। यह कानून के रूप में नहीं लिखा गया है, झांग योंगजुन ने तर्क दिया। हालांकि आमतौर पर सबसे बड़ा बेटा परिवार की संपत्तियों का उत्तराधिकारी होता था, लेकिन इसे कानून के रूप में नहीं लिखा गया था। इसके बजाय प्रत्येक बच्चे को अपने माता पिता की संपत्ति विरासत में पाने का अधिकार था। इसके अलावा माता पिता को अपने बच्चों में से किसी एक को एकमात्र उत्तराधिकारी चुनने का भी अधिकार था। इसके अलावा झांग योंगजियान को हर साल लाभांश के रूप में एक लाख युआन मिल सकते थे। आखिरकार उनका पारिवारिक व्यवसाय बहुत लाभदायक नहीं था, वह केवल एक खेत था। उनकी वार्षिक आय अधिक से अधिक चार लाख युआन के आसपास थी। झांग योंगजियान के पास बिना किसी प्रयास के पैसा हो सकता था, लेकिन झांग योंगजुन को मुनाफा हासिल करने के लिए खेत को अच्छी तरह से चलाना था। मुझे परवाह नहीं है, मुझे उनकी संपत्ति चाहिए। झांग योंगजियान लगभग दहाड़ने लगा। आप? झांग योंगजुन अवाक था। ठीक है, उसे कार में बिठाओ, हमें अब आगे बढ़ने की जरूरत है। झांग योंगजियन ने झांग योंगजुन से बात करना बंद कर दिया। फिर एक लंबे आदमी ने तहखाने से बाहर निकलते हुए झांग योंगजुन को उठा लिया। बीस मिनट बाद झांग योंगजियान का समूह पूर्वी गोदाम में पहुंचा। झांग योंगजियान ने हांग फेन को अपनी योजना नहीं बताई, इसलिए उसने झांग योंगजुन को कार में अकेला छोड़ दिया। फिर दो लंबे भारी लोगों के साथ गोदाम में चला गया। आखिरकार झांग योंगजुन को कसकर बांध दिया गया था और वह बच नहीं सका। हालांकि जब झांग योंगजियान अंदर गया तो गोदाम में केवल होंग फेन और काव्या थे। इसके अलावा काव्या, जिसे एक कुर्सी से बांधा जाना चाहिए था, उस पर बैठी थी और आराम से लग रही थी। हांग फेन, यहाँ क्या हो रहा है? झांग योंगजियान ने हांग फेन से पूछताछ की। होंग फेन अब काव्या के सामने सहायक की तरह था। काव्या ने आदेश नहीं दिया तो उसकी मुंह खोलने की हिम्मत नहीं हुई। आप झांग योंगजुन है? काव्या ने पूछा। झांग योंगजियन ने काव्या को नजरअंदाज कर दिया, लेकिन हांग फेन से पूछा, होंग फेन, तुम क्या कर रहे हो? उसे एहसास हुआ कि हांग फेन ने उसे धोखा दिया है, लेकिन वह जानना चाहता था कि क्यों। काव्या को इस बात से कोई आपत्ति नहीं थी कि झांग योंगजियान ने उसे नजरअंदाज कर दिया था। फिर उसने होंग फेन की ओर रुख किया। उसे बताओ। ठीक है, वह हमारे सर की दोस्त है। झांग योंगजियान ने किरण गिरोह के कई सदस्यों को अपने प्रमुख के एक दोस्त का अपहरण करने के लिए काम पर रखा था, जो निश्चित रूप से काम नहीं करेगा। झांग योंगजियान को बेहद घबराहट महसूस हो रही थी। क्या वह किरण गैंग के मुखिया की दोस्त है? ऐसा कैसे हो सकता है? काव्या ने व्यंग किया, मी झांग, मेरी माँ और मैंने तुम्हें कभी नुकसान नहीं पहुंचाया। आप हमारा अपहरण क्यों करना चाहते थे? झांग योंगजियान चुप रहे क्योंकि उन्हें नहीं पता था कि कैसे जवाब देना है। बेशक वह किरण गिरोह को परेशान करने से डरता था। चूंकि उसने एक भयानक गलती की थी, इसलिए उसका भविष्य खतरे से भरा होगा। अचानक झांग योंगजियान को झांग योंगजुन की याद आई जो बाहर कार में बंद था, और उसके दिमाग में एक विचार आया। मुझे लगता है कि आपने शायद मुझे झांग योंगजुन समझ लिया है, लेकिन मैं उसका बड़ा भाई झांग योंगजियान हूँ। मुझे नहीं पता कि योंगजुन ने तुम्हारे और तुम्हारी माँ के साथ क्या किया। मैंने यहाँ सिर्फ योंगजुन का अनुसरण किया क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि वह कोई अपराध करे।
ओह, वह अभी भी बाहर कार में है और मैंने उसे पहले ही बांध दिया है। कृपया थोड़ी देर प्रतीक्षा करें। यह कहते हुए वह दो भारी भरकम व्यक्तियों में से एक की ओर मुड़ा। आप झांग योंगजुन को अभी यहाँ ले आएं। काव्या ने उसे नहीं रोका। हालांकि उसे झांग योंगजियान के स्पष्टीकरण पर विश्वास नहीं था, लेकिन वह यह देखने के लिए उत्सुक थी कि वह क्या करेगा। जल्द ही झांग योंगजुन को, जो बंधा हुआ था, अंदर लाया गया। एक बार जब झांग योंगजुन के मुंह से सील हटा दी गई तो काव्या ने देखा कि वह काफी हद तक झांग योंगजियन जैसा दिखता था। वाह! हांग फेन आश्चर्यचकित था क्योंकि वह भी झांग योंगजुन को झांग योंगजियान से अलग नहीं कर सका, हालांकि वह झांग योंगजुन से व्यक्तिगत रूप से मिला था। उनकी मुलाकात एक अंधेरे क्लब हाउस में हुई थी और दोनों ने शराब पी रखी थी, इसलिए एक दूसरे का चेहरा याद रखना आसान नहीं था। झांग योंगजियान, तुम क्या कर रहे हो? एक बार बात करने में सक्षम होने पर झांग योंगजुन ने सवाल किया। वह केवल यह जानता था कि झांग योंगजियान उसे बलि का बकरा बनाना चाहता था, लेकिन वह नहीं जानता था कि झांग योंगजियान ने क्या किया है। उन्होंने कहा कि यह आप ही थे जिन्होंने मेरी मां और मेरे अपहरण के लिए किरिन गिरोह के कई सदस्यों को काम पर रखा था। क्या यह सच है? काव्या ने शांति से पूछा। वास्तव में उसने पहले ही देख लिया था कि झांग योंगजुन को अपहरण के बारे में कुछ भी नहीं पता था। काव्या गूंगी नहीं थी। क्या यह पागलपन है? झांग योंगजुन सदमे में था और फिर गुस्से में था। झांग योंगजियान, इसीलिए आप चाहते हैं कि मैं बलि का बकरा बनूं? क्योंकि वे पहले से ही दुश्मन थे, झांग योंगजुन को अब उनके पारिवारिक संबंध की परवाह नहीं थी। दूसरी ओर झांग योंगजियान ने झांग योंगजुन की आलोचना की। झांग योंगजुन, इसके लिए मुझे दोष मत दो। यह आपकी योजना थी और मैंने आपको फोन पर किसी से यह कहते हुए सुना कि आपने मां और बेटी का सफलतापूर्वक अपहरण कर लिया है, इसलिए मैं उन्हें बचाने के लिए आपके पीछे पीछे यहाँ आया हूँ। झांग योंगजियान, तुम वास्तव में एक जहरीले सांप हो। क्या आपके पास यह साबित करने के लिए कोई सबूत है कि आपने अभी क्या कहा? झांग योंगजुन ने झांग योंगजियान को घूर कर देखा। वह जानता था कि उसने कुछ भी गैरकानूनी नहीं किया है, इसलिए उसे विश्वास था कि वह निर्दोष है। ठीक है, आपके फोन पर कॉल रिकॉर्ड है, झांग योंगजियान ने कहा। आपने मेरा फोन ले लिया और आपने इसका इस्तेमाल दूसरों को कॉल करने के लिए किया, झांग योंगजुन ने गुस्से में तर्क दिया। जब हम यहाँ पहुंचे तो मैंने आपका फोन ले लिया, झांग योंगजियान ने कहा, फिर होंग फेन की ओर देखने लगा। हांग फेन, क्या वह व्यक्ति जिसने इन दिनों आपसे संपर्क किया था उसका नाम झांग योंगजुन था? हाँ, हांग फेन ने उत्तर दिया, लेकिन वह नहीं जानता था कि जिस व्यक्ति ने उसे बुलाया था वह झांग योंगजियान था या झांग योंगजुन। हालांकि इससे पहले कि होंग फेन इसे जोर से कह पाता, झांग योंगजियान ने उसे रोक दिया। अब आप इसे सुनें। होंग फेन ने कहा कि यह आप ही थे जिन्होंने उसे बुलाया था। मैंने नहीं किया, झांग योंगजुन ने कहा, लेकिन कमजोर लग रहा था क्योंकि वह जानता था कि उसका बड़ा भाई उसे जेल में डालने के लिए दृढ़ और तैयार था। ठीक है, मुझे लगता है कि यह पता लगाना आसान है कि वास्तव में हांग फेन को किसने बुलाया था, काव्या ने कहा। वास्तव में उसके दिल में पहले से ही इसका जवाब था, लेकिन वह चाहती थी कि वह खुद को उजागर करे। झांग योंगजियान और झांग योंगजुन ने काव्या की ओर देखते हुए बहस करना बंद कर दिया। फोन कहाँ है?
इसे मुझे दे दो, काव्या ने कहा। कोई बात नहीं, झांग योंगजियान ने कहा और फिर काव्या की ओर चलते हुए फोन निकाला। उसने सोचा कि काव्या अभी भी एक भोली भाली लड़की है और उसे आसानी से धोखा दिया जा सकता है। हालांकि उसे इस बात का अंदाजा नहीं था कि यह सिर्फ काव्या द्वारा बिछाया गया एक जाल था। ने कहा, चूंकि उसने कहा था कि आपने उसका फोन पहले ही छीन लिया था, इसलिए हम फिंगरप्रिंट से पहचान कर पता लगा सकते हैं कि क्या यह सच है। फिर उसने फोन रखने के लिए एक प्लास्टिक बैग निकाला। जाहिर है वह खुद इसे छूना नहीं चाहती थी। यह सुनकर झांग योंगजियान घबरा गया। जैसे ही उन्होंने फिंगरप्रिंट पहचान कर ली, उनकी योजना उजागर हो जाएगी। दूसरी ओर झांग योंगजुन को राहत मिली। श्री झांग, क्या गलत है? काव्या ने जानबूझकर पूछा। नहीं, कुछ नहीं, झांग योंगजिया ने कहा। वह अब काव्या को फोन देने से कतरा रहा था। बहुत बढ़िया, तो इसे अभी मुझे दे दो, काव्या ने आग्रह किया। हालांकि झांग योंगजियान ने चलना बंद कर दिया। झांग योंगजियान, तुम क्यों रुक गए? झांग योंगजुन ने व्यंग्य किया। झांग योंगजियान ने एक कदम आगे बढ़ने में झिझकते हुए उसे नजरअंदाज कर दिया। अचानक उसने अपना मन बना लिया और आदेश दिया, अभी उन्हें पकड़ो। झांग योंगजियान को पता था कि उसकी योजना देरसवेर उजागर हो जाएगी, इसलिए उसने काव्या को तुरंत पकड़ने का फैसला किया। झांग योंगजियान ने सोचा कि वे सिर्फ एक आदमी और एक युवा लड़की थे जो कमजोर लग रहे थे, इसलिए उन्हें आसानी से नियंत्रित किया जा सकता था। दो भारी भरकम आदमी तुरंत काव्या और होंग फेन की ओर भागे। हालांकि काव्या शांत रही क्योंकि वह वही चाहती थी। झांग योंगजियान ने खुद को उजागर किया। हांग फेन ने देखा था कि कैसे काव्या ने अकेले ही कुछ ही सेकंड में कई लोगों को हरा दिया था, इसलिए उसे उसकी सुरक्षा की चिंता नहीं थी। जहां तक उसकी बात है, उसे विश्वास था कि वह एक आदमी को संभाल सकता है। जब दो भारी भरकम आदमी पास आए तो काव्या ने उन पर हमला कर दिया और हांग फेन ने भी उन पर हमला कर दिया। काव्या ने उनमें से एक को अपने कंधे पर उठाकर जमीन पर फेंक दिया और वह जोर की आवाज के साथ जमीन पर गिरा और फिर दर्द से चिल्लाने लगा। उसके बाद काव्या ने बिना किसी हिचकिचाहट के उसकी बाहों को उखाड़ दिया, जिससे भारी भरकम आदमी को यातना हुई। हालांकि होंग फेन अभी भी दूसरे भारी आदमी के साथ भयंकर लड़ाई में था और वह यह देखकर दंग रह गया कि काव्या ने इसे इतनी आसानी से कर लिया। झांग योंगजियन भी डर गया था क्योंकि उसे लगा था कि काव्या सिर्फ एक साधारण लड़की थी। झांग योंगजुन भी आश्चर्यचकित थे। झांग योंगजियान सहज रूप से मुड़ा और भाग गया, लेकिन काव्या ने उसे भागने नहीं दिया। पलक झपकते ही काव्या झांग योंगजियान के पास आई, फिर उसकी बाह पकड़ ली, उसके घुटने के पीछे की खाली जगह में लात मारी, जिससे उसे बहुत दर्द हुआ। झांग योंगजियान ने अपना संतुलन खो दिया और तुरंत घुटनों के बल बैठ गया। बाद में काव्या ने उसकी भुजाएं भी उखाड़ दी, जिससे उसका दोबारा दौड़ना असंभव हो गया। काव्या ने दो पुरुषों के हाथ उखाड़ दिए थे, लेकिन हांग फेन अभी भी आखिरी आदमी के साथ लड़ाई में था, इसलिए काव्या ने बिना देर किए उसकी मदद की और उस आदमी को लात मारकर जमीन पर गिरा दिया। हांग फेन शर्मिंदगी से लाल हो गए। काव्या उसकी भावनाओं की परवाह करने के मूड में नहीं थी और उसने आदेश दिया, उनका मुंह बंद कर दो। जरूर। होंग फेन ने एक ही बार में दो भारी आदमियों का मुंह बंद कर दिया, जबकि काव्या झांग योंगजियान के पास गई और उसके चेहरे पर गंभीर भाव दिखाते हुए उससे पूछा, मुझे बताओ, तुम्हें मेरी माँ और मेरा अपहरण करने के लिए किसने कहा था?
काव्या की तेज आंखें और उसकी शक्तिशाली हवा के साथ गंभीर नजर ने झांग योंगजियान को पूरी तरह से तनावग्रस्त महसूस कराया। आप कहना नहीं चाहते? काव्या ने भौहें सिकोड़ ली, मुझे लगता है कि आप काफी समय तक जीवित रहे हैं। झांग योंगजियान घबरा गया। तुम मुझे नहीं मार सकते, यह अवैध है, गैरकानूनी। काव्या ऐसे हंसी जैसे उसने कोई मजेदार चुटकुला सुना हो। क्या आप जानते हैं कि जिसने टैंग डेमिंग का ध्यान आकर्षित किया और उसने सोचा कि काव्या टैंग युनफान की जैविक बेटी हो सकती है। यदि तांग युनफान नहीं जागा तो काव्या तांगहुआंग समूह की उत्तराधिकारी होगी, जो कि आखिरी चीज थी तांग डेमिंग जो महत्वाकांक्षी था, देखना चाहता था, इसलिए उसने काव्या के खिलाफ योजना बनाई थी। यह सुनकर झांग योंगजुन चौंक गया। उन्हें यह देखकर आश्चर्य हुआ कि झांग योंगजियान ऐसी अविश्वसनीय साजिश में शामिल था। टैंग परिवार सिटी बी में शीर्ष परिवार था। दूसरी ओर काव्या ने सोचा कि यह हास्यास्पद था। भले ही मैं उपस्थित नहीं हुआ, टैंग परिवार में कई अन्य विकल्प हैं। मुझे नहीं लगता कि टैंग डेमिंग, जो कि टैंग परिवार की एक शाखा का मात्र सदस्य है, उसकी संपत्ति का उत्तराधिकारी हो सकता है। निश्चित रूप से वह किसी को भी अपने रास्ते में खड़े होने की अनुमति नहीं देगा, झांग योंगजियान ने कहा। क्या आपका मतलब यह है कि वह तांग परिवार के सभी सदस्यों को मार डालेगा? काव्या पागल हो गई थी। मैं विवरण नहीं जानता, झांग योंगजियान ने कहा। जल्द ही के के पास परिणाम था। टैंग डेमिंग ने बार बार झांग योंगजियान से संपर्क किया था। ऐसा लग रहा था कि तांग डेमिंग ने सब कुछ योजनाबद्ध किया था। आपने झांग योंगजुन को बलि का बकरा क्यों बनाया? काव्या ने पूछा। दरअसल गुमान की तलाश के लिए भेजी गई पुलिस टीम के एक पुलिसकर्मी को झांग योंगजियान ने पहले ही रिश्वत दे दी थी। एक बार जब उसने गुमन और काव्या को मार डाला तो वह पुलिसकर्मी को बताएगा कि उनके शव कहाँ मिलेंगे, और पुलिसकर्मी यह दावा करते हुए झांग योंगजुन को मार देगा कि झांग योंगजुन ही हत्यारा है। उस स्थिति में किसी को पता नहीं चलेगा कि झांग योंगजियान ने क्या किया था। हालांकि झांग योंगजुन को आज जो कुछ झेलना पड़ा उसके बाद उसका दिल पहले ही टूट चुका था, फिर भी जब उसने अपने बड़े भाई की योजना के बारे में सुना तो वह इसे स्वीकार नहीं कर सका। काव्या ने आह भरी। दुष्ट लोगों के कार्य सामान्य लोगों की कल्पना से परे थे। ठीक उसी समय झांग योंगजियान का फोन बजा। फोन करने वाले का नाम वांग क्विंग था। वांग क्विंग कौन है? काव्या ने पूछा। वह वही पुलिसकर्मी है जिसे मैंने रिश्वत दी थी, झांग योंगजियान ने कहा। काव्या ने कॉल का उत्तर दिया और उसे स्पीकर पर डाल दिया। हाय योंगजियन, हमें महिला मिल गई है और हमें अब जाना होगा, वांग क्विंग ने कहा। यह सुनकर काव्या ने बिना कुछ बोले फोन रख दिया। वांग क्विंग को नहीं पता था कि क्या हो रहा है, लेकिन उसने वापस फोन भी नहीं किया। हांग फेन, उसे खोलो, काव्या ने कहा। हांग फेन ने तुरंत झांग योंगजुन को खोल दिया। काव्या ने झांग योंगजुन की ओर रुख किया और उसे ठंडे स्वर में चेतावनी दी, आज रात तुम पर क्या गुजरी है यह किसी और को मत बताना। अगर किसी और को पता चल गया तो आपको इसकी कीमत चुकानी पड़ेगी। बेशक बेशक, झांग योंगजुन ने तुरंत कहा। उसके बाद काव्या ने झांग योंगजुन को जाने दिया।
एक बार जब झांग योंगजुन चला गया तो झांग योंगजियान ने उससे विनती की, मिस गु, मैंने आपको सब कुछ बता दिया है, कृपया अब मुझे जाने दीजिए। चिंता मत करो, मैं सिर्फ तुम्हारी वजह से किसी हत्या में शामिल नहीं होना चाहती, इसलिए मैं तुम्हें नहीं मारूंगी, काव्या ने कहा। यह सुनकर झांग योंगजियान शांत हो गया, लेकिन फिर काव्या ने फिर से अपना मुंह खोला। हालांकि आप कुछ भुगतान किए बिना यहाँ से नहीं जा सकते। झांग योंगजियान डर गया था। आप क्या चाहते हैं? झांग योंगजियान ने डरते हुए पूछा। तुम्हें जानने की जरूरत नहीं है, काव्या ने ठंडे स्वर में कहा और फिर उसे नजरअंदाज कर दिया, लेकिन होंग फेन की ओर मुड़ी जो भी डरा हुआ था। हांग फेन समझ गया कि काव्या उसे सजा दिए बिना जाने नहीं देगी, इसलिए वह जमीन पर घुटनों के बल बैठ गया और आंसुओं के साथ विनती की, मिस मिस को कृपया कृपया इस बार मुझे माफ कर दें। ठीक है, चूंकि तुमने आज रात मेरी मदद की है, इसलिए मैं तुम्हारी एक उंगली काट दूंगी, काव्या ने कहा। फिर अपने बैकपैक टेलीपैथिक आई स्पेस से एक तेज चाकू निकाला और उसे हांग फेन के सामने फेंक दिया। यह अपने आप करो। हांग फेन डर से कांप रहा था। हालांकि वह डरा हुआ था, फिर भी उसने तुरंत अपनी बाईं छोटी उंगली काटने में संकोच नहीं किया। अगर वह इसे धीरे धीरे काटता तो उसे बहुत अधिक दर्द होता। चाकू सचमुच बहुत तेज था और उसकी छोटी उंगली एक सेकंड के भीतर जमीन पर गिर गई। हांग फेन का चेहरा पीला पड़ गया और वह बहुत दर्द से चिल्लाने लगा। फिर काव्या ने क्यूई तियानलिन को कॉल करने के लिए अपना फोन निकाला और उससे कहा कि वह झांग योंगजियान और दो भारी आदमियों से निपटने में उसकी मदद करे। काव्या को इसकी परवाह नहीं थी कि वे जीवित बचे या नहीं। बाद में काव्या चली गई, जबकि होंग फेन को गंभीर दर्द सहन करना पड़ा और किरिन गिरोह के अन्य सदस्यों की प्रतीक्षा में झांग योंगजियान की रक्षा की। काव्या के जाने से पहले उसने झांग योंगजियान का फोन बर्बाद कर दिया ताकि टैंग डेमिंग उससे संपर्क न कर सके। ठीक उसी समय टैंग डेमिंग टैंग वेयोंग के स्थान पर था और उसने सुना था कि पुलिस पहले ही पुलिस स्टेशन वापस चली गई थी और उनका काम पूरा हो गया था। हालांकि उन्हें इस बात का कोई अंदाजा नहीं था कि गुमन मारा गया था या नहीं। पुलिस ने अपने नेता के आदेश के अनुसार अपना काम किया और उनके नेता ने उन्हें सब कुछ नहीं समझाया। यह देखकर कि पुलिस पहले ही पुलिस स्टेशन वापस आ चुकी थी और झांग योंगजियान ने अभी भी उसे रिपोर्ट नहीं किया था, तांग डेमिंग ने उसे अधीरता से बुलाया। बेशक टैंग डेमिंग ने झांग योंगजियान को कॉल करने के लिए अपने फोन का इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन खुद को बचाने के लिए दूसरों के फोन नंबरों का इस्तेमाल किया। फिर भी चाहे उसने कितनी भी कॉलें की, फिर भी वह झांग योंगजियान से संपर्क नहीं कर सका। टैंग डेमिंग और टैंग वेयोंग चिंतित हो रहे थे। क्या हुआ? झांग योंगजियान मेरी कॉल का जवाब क्यों नहीं दे रहा है? टैंग डेमिंग ने झुंझलाहट में भौहें चढ़ा ली। क्या वह मुसीबत में हो सकता है? तांग वेयोंग ने उत्सुकता से भौहें सिकोड़ ली। शिनजी को कॉल करे और उससे पूछे कि टैंग परिवार अब कैसा कर रहा है, तांग वेयोंग ने कहा। सही, टैंग डेमिंग ने कहा और फिर दूसरी कॉल की। टैंग परिवार के अधिकांश घरेलू नौकर टैंग परिवार की संपत्ति में रहते थे, लेकिन उस पर एक से अधिक इमारतें थीं। सभी घरेलू नौकर बगल की एक इमारत में रहते थे। भले ही वे घरेलू नौकर हों, उनके आवास की स्थिति बिल्कुल भी खराब नहीं थी। चार सामान्य घरेलू नौकर एक कमरा साझा करते थे और प्रबंधन कर्मियों में से प्रत्येक के पास अकेले एक कमरा हो सकता था। सभी स्टाफ को हर हफ्ते दो दिन की छुट्टी मिलती थी, लेकिन उन्हें शिफ्ट में आराम करना पड़ता था।
आमतौर पर वे रात आठ बजे ऑफ ड्यूटी होते थे। इस समय एक साधारण चौपाए कमरे में चार व्यक्ति मिलकर ताश खेल रहे थे। एक युवक का मोबाइल फोन अचानक बज उठा। जब उसने कॉलर आईडी देखी तो उसने बहाना बनाया और जल्दी से उठकर बाहर चला गया। हाय, उसने ध्यान से कहा जब आसपास कोई नहीं था। शिनजी, टैंग परिवार अब कैसा है? फोन से आवाज आ रही थी जो किसी पुरुष या महिला की नहीं थी। यह स्पष्ट था कि उस व्यक्ति ने वॉइस चेंजर का उपयोग किया था। मैं आज सामने वाले यार्ड में ड्यूटी पर नहीं हूँ, इसलिए मुझे नहीं पता। जब ड्यूटी पर मौजूद लोग बाद में लौटेंगे तभी मुझे कुछ जानकारी मिल सकेगी, शिनजी ने कहा, क्योंकि अगर वह ड्यूटी पर नहीं होते तो वह फ्रंट यार्ड में नहीं जा सकते थे। घरेलू नौकर बहुत गपशप करते थे, इसलिए वे कोई भी खबर मौखिक रूप से फैला देते थे। हालांकि उन्होंने तांग परिवार के साथ गोपनीयता समझौते पर हस्ताक्षर किए थे, इसलिए किसी को भी कोई भी खबर बाहर फैलाने की अनुमति नहीं थी। ठीक है, कोई जानकारी मिले तो मुझे कॉल करना। जरूर, शिनजी ने कहा और फिर फोन रख दिया। हालांकि जब वह वापस चलने की इच्छा से मुड़ा तो उसने एक आदमी को देखा जो उससे सिर्फ एक मीटर पीछे खड़ा था। शिनजी डर गया और थोड़ा घबरा गया, लेकिन खुद को शांत होने के लिए मजबूर किया। डीडोंग जी, तुम कब बाहर आए? डोंग जी दीवार के सहारे झुककर उसकी ओर देख रहा था। शिनजी, आपने हमें कॉल लेने से क्यों रोका? शिनजी थोड़ा ठिठक गया और फिर तुरंत समझाया। मैं शोर नहीं मचाना चाहता था। हालांकि उनका स्पष्टीकरण बिल्कुल भी प्रेरक नहीं था, क्योंकि वे सभी ऊंची आवाज में बात करने के आदी थे और कोई भी शिकायत नहीं करता था। डोंगे ने कुछ नहीं कहा, लेकिन सिगरेट जलाई, फिर खींच ली। शिनजी, क्या आप अपनी नौकरी बदलना चाहते हैं? शिनजी का शरीर अकड़ गया। बिल्कुल नहीं, मैं यहाँ अच्छा जीवन जीता हूँ और संतुष्ट हूँ, शिनजी ने झूठ बोला और शांत होने की पूरी कोशिश की। हालांकि डोंगे की नज़र में यह बहुत पाखंडी था। उन्होंने क्रोधित भाव रखते हुए शिनजी से ठंडे स्वर में कहा, शिनजी, मैंने लंबे समय से आपके असामान्य व्यवहार पर ध्यान दिया है, लेकिन मैं आपको एक मौका देना चाहता था, इसलिए मैंने आपका रहस्य उजागर नहीं किया। मुझे आशा थी कि आप हमारे पुराने स्वामी और युवा प्रभुओं के प्रति वफादार रहेंगे, लेकिन फिर भी आपने तांग परिवार के विरुद्ध व्यवहार करना चुना। क्या आपको लगता है कि टैंग परिवार को आसानी से सत्ता से हटाया जा सकता है? अनाड़ी। डोंगे का असली नाम कियाओ डोंग था और वह तांग परिवार में वेटरों का एक अनुभवी नेता था। लंबे समय तक शिनजी ने उन पर अच्छी छाप छोड़ी थी। हालांकि जब उसे पता चला कि शिनजी ने तांग परिवार को धोखा दिया है तो वह चौंक गया। उसने सोचा कि शायद शिनजी ने किसी कारण से ऐसा किया है और इससे अभी तक कोई नुकसान नहीं हुआ है, इसलिए उसने शिनजी को एक और मौका दिया। दुर्भाग्य से शिनजी ने हार नहीं मानी। यह सुनकर शिनजी का चेहरा पीला पड़ गया और उसका शरीर डर से कांपने लगा। उसे यह देखकर आश्चर्य हुआ कि डोंगे को वह सब कुछ पता था जो उसने किया था। उसने सोचा कि किसी को पता नहीं चला कि वह क्या कर रहा है, लेकिन वास्तव में यह डोंगे ही था जिसने उसके लिए उसके रहस्य पर पर्दा डाला था। डीडोंग जी, मैं।
शिनजी कुछ कहना चाहता था, लेकिन उसे नहीं पता था कि क्या कहना है। शिनजी, अगर तांग परिवार पागल है तो आप परिणाम सहन नहीं कर सकते। क्या आपको लगता है कि इस योजना का खुलासा होने पर वे आपकी मदद करेंगे? यदि आप अपना जीवन बर्बाद नहीं करना चाहते हैं तो मुझे लगता है कि बेहतर होगा कि आप अभी जो कर रहे हैं उसे रोक दें और मास्टर टैंग के प्रति ईमानदार रहें। चूंकि आपने अभी तक कोई नुकसान नहीं पहुंचाया है, मास्टर टैंग बस आपको भगा देगा और आपका जीवन बर्बाद नहीं करेगा। हालांकि यदि योजना उजागर हो जाती है तो आपकी मृत्यु हो सकती है। मैं इसे आपके लिए हमेशा के लिए नहीं छिपाऊंगा, क्योंकि अगर मैंने ऐसा किया तो मुझे भी दंडित किया जाएगा, कियाओ डोंग ने गंभीरता से कहा। लेकिन शिनजी घबरा गया, लेकिन तुरंत सहमत नहीं हुआ। इसके बजाय वह जोर से कुछ कहने में झिझकने लगा। शिनजी, क्या आपके जीवन में कोई कठिनाई है? कियाओ डोंग ने सोचा कि शिनजी को ऐसा करने के लिए मजबूर किया गया होगा। डोंग जी, मैं यह नहीं करना चाहता था, लेकिन अगर मैंने उनकी मदद करने से इनकार कर दिया तो वे मेरे बेटे को चोट पहुंचाएंगे, शिनजी फूट फूट कर रोने लगी। एक बार जब वह रोने लगा तो बहुत से लोग यह देखने के लिए बाहर आए कि क्या हुआ था। शिनजी, क्या गलत है? उन सभी ने चिंता से पूछा। कुछ नहीं, उसे बस अपनी पत्नी का फोन आया था और वह अपने परिवार को इतना याद करता है कि उसने अपनी भावनाओं पर नियंत्रण खो दिया, कियाओ डोंग ने तुरंत समझाया। वह नहीं चाहता था कि दूसरों को पता चले। शिनजी को काफी आभारी महसूस हुआ कि कियाओ डोंग ने उसकी मदद की, लेकिन फिर भी वह यह स्वीकार करने में झिझक रहा था कि उसने तांग परिवार को धोखा दिया है। हर कोई शिनजी के लिए महसूस करता था और उन्हें अपने परिवारों की भी याद आती थी। हालांकि पैसे कमाने के लिए उन्हें घर छोड़ना पड़ा। तांग परिवार में उनके साथ अच्छा व्यवहार किया जाता था और उनके साथियों की तुलना में अधिक वेतन दिया जाता था, इसलिए वे इस तरह के बंद काम को स्वीकार कर सकते थे और सप्ताह में केवल दो बार घर वापस जाते थे। चिंता मत करो, मैं यहाँ उसके साथ रहूंगा, आप अपने कमरे में वापस जा सकते हैं, कियाओ डोंग ने उनसे कहा। वे जानते थे कि अगर वे रुके तो शिनजी को शर्मिंदगी महसूस होगी, इसलिए वे सभी चले गए। शिनजी, मुझे आपके प्रति गहरी सहानुभूति है, लेकिन आप अभी भी इससे बच नहीं सकते। मैं तुम्हें इसके बारे में सोचने के लिए एक रात दूंगा। यदि तुमने कल मास्टर टैंग को यह नहीं बताया कि तुमने क्या किया है, तो मैं यह कर दूंगा। आप जानते हैं कि यह मास्टर टैंग ही है जिन्होंने मेरी जान बचाई और मुझे वह सब कुछ दिया जो इस समय मेरे पास है। मास्टर टैंग से इसे छुपाने के लिए मैं पहले से ही बहुत दोषी महसूस करता हूँ और मैं टैंग परिवार को कभी धोखा नहीं दूंगा, कियाओ डोंग ने कहा, फिर अपने कमरे में वापस चला गया। जब काव्या हुआफू हिल स्थित अपने घर वापस गई तो लगभग दोपहर के बारह बज रहे थे। जब काव्या घर पहुंची तो लेंग शूटिंग लिविंग रूम में बैठी थी। जब उसने उसे अंदर आते देखा तो वह तुरंत उठ खड़ा हुआ। यह जानते हुए कि वह सुरक्षित है, लेंग शूटिंग को अंततः राहत मिली। तुमने मुझे तुम्हें लेने के लिए क्यों नहीं बुलाया? लेंग शाउटिंग ने चिंता से पूछा। काव्या मुस्कुरा दी, मैं स्वयं टैक्सी ले सकता हूँ। क्या वह अभी भी यहाँ है?
निस्संदेह वह तांग युनफान था। हाँ, लेंग शाउटिंग ने कहा। ठीक है, कृपया बैठ जाइए। मैं ऊपर जाऊंगी, काव्या ने कहा। जरूर, लेंग शाउटिंग ने कहा। फिर काव्या ऊपर चली गई। गु मन का कमरा बंद नहीं था और दरवाजा खुला हुआ था। वह बिस्तर पर सो रही थी और तांग युनफान बिस्तर के पास उसका हाथ पकड़कर चुपचाप बैठी थी। अंकल टैंग, क्या हम बात कर सकते हैं? काव्या ने धक्का देकर दरवाजा खोला और उससे पूछा। वह तांग युनफान को परेशान नहीं करना चाहती थी, लेकिन यह एक आपातकालीन स्थिति थी, इसलिए उन्हें इसे जल्द से जल्द हल करना था। जरूर, तांग युनफान समझ गया कि यह गुमान के बारे में कुछ है, इसलिए वह काव्या के पीछे पीछे अध्ययन कक्ष की ओर चल पड़ा। जब काव्या ने उसे बताया कि झांग योंगजियान ने क्या किया है, तो तांग युनफान क्रोधित हो गया। धत तेरी की, उनकी आपके साथ ऐसा करने की हिम्मत कैसे हुई? यहाँ तक कि काव्या को भी टैंग युनफान के गुस्से से थोड़ा डर लगा। हालांकि हमारे कई दुश्मन हैं, मुझे लगता है कि इसकी बहुत संभावना है कि टैंग डेमिंग ने हमारे खिलाफ साजिश रची है, टैंग युनफान ने कहा। हालांकि मुझे नहीं लगता कि वह इसे अकेले कर सकता है। उसके पीछे कोई और भी होगा। वह व्यक्ति बहुत चालाक है और मुझे भी नहीं पता कि वह कौन है। यह कार दुर्घटना भी उनकी योजना का हिस्सा हो सकती है। ये सुनकर काव्या भी पागल हो गई। एक योजना। वह सोचती थी कि यह महज एक दुर्घटना थी। टैंग युनफान ने कहा, मैं टैंग परिवार में एकमात्र व्यक्ति हूं जो व्यवसाय को अच्छी तरह से चला सकता हूं। मेरे पिता ऐसा करने के लिए बहुत बूढ़े हैं, जबकि जियायांग बहुत छोटा है, इसलिए जब मैं कोमा में गया तो उन्होंने तुरंत कार्रवाई की। काव्या ने कहा, अगर ऐसा है तो हम इस मौके का फायदा उठा सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि पर्दे के पीछे का शख्स कौन है। यह सुनकर तांग युनफान तुरंत काव्या का अर्थ समझ गई। क्या आपका मतलब है कि मैं दिखावा कर सकता हूं कि मैं अभी भी बेहोश हूं और उनकी चाल को हमारे काम में ला सकता हूं? हाँ, काव्या ने उत्तर दिया। तांग युनफान भी सहमत हुए। सौभाग्य से बाहर पहले से ही अंधेरा है। मुझे लगता है कि अब बेहतर होगा कि आप टैंग परिवार के घर वापस जाएं और बिस्तर पर लेटे रहें। मैं कल अपनी मां को तुमसे मिलने लाऊंगी, काव्या ने कहा। हालांकि तांग युनफान जाने को तैयार नहीं था, लेकिन उसे ऐसा करना पड़ा क्योंकि वे कल अपने दुश्मन को पकड़ने वाले थे। जब काव्या टैंग युनफान को लिविंग रूम में ले गई तो टैंग युनफान को आश्चर्य हुआ कि लेंग शाउटिंग रुकी थी। हालांकि तांग युनफान को लगा कि यह थोड़ा अनुचित था कि लेंग शाउटिंग काव्या के घर पर रुके थे जबकि पहले से ही दोपहर के बारह बज रहे थे। उन्होंने आगे नहीं सोचा क्योंकि लेंग शाउटिंग ने आज उन्हें गुमान की खोज करने में मदद की थी। शूटिंग, क्या आप अंकल टैंग को टैंग परिवार के घर वापस भेजना चाहेंगे? काव्या ने कहा। बिल्कुल नहीं, लेंग शाउटिंग ने खड़े होकर कहा। धन्यवाद, तांग युनफान ने विनम्रता से कहा। मेरी खुशी, लेंग शाउटिंग ने कहा। उसके बाद लेंग शाउटिंग ने तांग युनफान को घर भेज दिया। रास्ते में उन्होंने शायद ही कभी बात की क्योंकि तांग युनफान अभी भी सोच रही थी कि आज क्या हुआ था। उसे इस बात का अंदाजा नहीं था कि लेंग शूटिंग काव्या का बॉयफ्रेंड है।
अगर उसे पता होता तो वह उससे बात करके उससे परिचित होता। थोड़ी देर बाद टैंग युनफान को टैंग हैफेंग का फोन आया और टैंग युनफान ने टैंग हैफेंग से कहा कि वह जल्द ही वापस आ जाएगा। इसलिए तांग हाईफेंग ने उसका इंतजार करने का फैसला किया। तांग युनफान के तांग परिवार के घर पहुंचने के ठीक बाद लेंग शाउटिंग बाईं ओर चले गए। तांग हाईफेंग ने सभी को चेतावनी दी थी कि वे किसी और को यह न बताएं कि तांग युनफान अब जाग रहा है, अन्यथा उन्हें दंडित किया जाएगा। तांग परिवार अब खतरे में था, इसलिए उन्हें बहुत सावधान रहना होगा और सतर्क रहना होगा। कियाओ डोंग को केवल यह पता था कि शिंजी ने यह खबर लीक की थी कि तांग युनफान कई दिनों से बेहोश था, लेकिन वह नहीं जानता था कि इस बार गुमान का अपहरण क्यों किया गया था, इसलिए उसे इस बात का कोई अंदाजा नहीं था कि शिंजी का अपहरण से कोई लेना देना है या नहीं। लिविंग रूम में तांग हाईफेंग, तांग युनहांग और उनकी पत्नी काओ रुइहुआ और उनकी पत्नी, साथ ही काओ वेंजुन और काओ वेनक्सिन सभी तांग युनफान की प्रतीक्षा कर रहे थे। कैसा है? तांग हाईफेंग ने जल्दी से पूछा कि तांग युनफान कब वापस आया। चलो अध्ययन के लिए चलते हैं, तांग युनफान ने कहा और फिर ऊपर चली गई। लिविंग रूम में केवल काओ वेंजुन और काओ वेनक्सिन बचे थे, जबकि अन्य सभी तांग युनफान के पीछे पीछे ऊपर की ओर चल रहे थे। तब तांग युनफान ने उन्हें सब कुछ बताया और उन्हें आश्चर्य नहीं हुआ कि तांग देमिंग ने उनके खिलाफ योजना बनाई थी, क्योंकि वे हमेशा से जानते थे कि वह महत्वाकांक्षी था। हालांकि वे सभी गुस्से में थे। आमतौर पर तांग परिवार के सदस्य विनम्र और दयालु थे, लेकिन अगर किसी ने उन्हें चोट पहुंचाने की हिम्मत की तो वे अपने दुश्मनों से बदला लेने में संकोच नहीं करेंगे। जहां तक तांग युनफान की योजना का सवाल है कि वह इस योजना के पीछे वाले व्यक्ति को पकड़ने के लिए बेहोश होने का नाटक करेगा, तो वे सभी सहमत हो गए। मुझे आश्चर्य है कि जानकारी किसने लीक की, इतने दिनों के बाद भी हमें पता नहीं चल सका। टैंग यूनरोंग पागल था। तांग परिवार कब से इतना असुरक्षित हो गया है? हमने उस व्यक्ति को कैसे नहीं पकड़ा जिसने हमें धोखा दिया? टैंग युनफान ने झुंझलाहट में भौहें चढ़ा ली। दरअसल यह कियाओ डोंग ही था जिसने इसे जानबूझकर गुप्त रखा था। जब लेंग शाउटिंग ने तांग परिवार का घर छोड़ा तो वह वापस हुआफू हिल्स चले गए। काव्या ने लेंग शूटिंग को आज रात घर में रुकने के लिए कहा, लेकिन वे एक ही कमरे में नहीं रह सकते थे। लेंग शाउटिंग को समझ आ गया कि आज उसे जो कुछ झेलना पड़ा उसके बाद वह अच्छे मूड में नहीं थी, इसलिए वह अतिथि कक्ष में सोने चला गया। उस रात बहुत से लोग सो नहीं सके। काव्या को नींद नहीं आ रही थी क्योंकि गु मन का अपहरण हो गया था। हालांकि गु मन सुरक्षित वापस आ गई थी, लेकिन इससे उसके दिल पर गहरा घाव हो गया। काव्या यह पता लगाने के लिए कृतसंकल्प थी कि टैंग देमिंग की पीठ के पीछे कौन व्यक्ति था और अपनी पूरी क्षमता से उन्हें प्रताड़ित करेगी। लेंग शूटिंग को नींद नहीं आ रही थी क्योंकि वह काव्या के बारे में चिंतित था। टैंग परिवार के सदस्य सो नहीं सके क्योंकि उनका परिवार और पारिवारिक व्यवसाय अभी भी खतरे में था। शिनजी सो नहीं सका क्योंकि वह नहीं जानता था कि उसे तांग परिवार को धोखा देने की बात कबूल करनी चाहिए या नहीं, क्योंकि उसे डर था कि उसके बेटे को मार दिया जाएगा। टैंग डेमिंग और टैंग वेयोंग भी सो नहीं सके क्योंकि वे झांग योंगजियान या शिनजी तक पहुंचने में असफल रहे और उन्हें पता नहीं था कि उनकी योजना कैसे आगे बढ़ी।
अगले दिन गुमन सुबह लगभग सात बजे उठा। लेंग शाउटिंग और काव्या पहले से ही नाश्ता तैयार कर रहे थे। गुमन उठने से पहले लगभग आधे घंटे तक बिस्तर पर रही। कल वह जिस दौर से गुजरी थी उसके बाद गुमन अभी भी थोड़ा डरा हुआ था, लेकिन उसे अब भी खुशी हो रही थी कि तांग युनफान अब जाग रही है। चूंकि तांग युनफान पहले से ही जाग रही थी, क्या उसे फिर से तांग परिवार के घर जाना चाहिए? गुमन भी उत्सुक था कि क्या टैंग युनफान को उसके बारे में याददाश्त वापस आ गई है। गुमन को पता नहीं था कि उसे अब क्या करना चाहिए। जब वह नीचे चली गई तो लेंग शाउटिंग को देखकर आश्चर्यचकित रह गई। हाय सुप्रभात, लेंग शाउटिंग ने उनका स्वागत किया। शूटिंग, तुम यहाँ क्यों हो? गु मान ने पूछा। ओह, कल रात बहुत देर हो गई थी, इसलिए मैंने शाउटिंग को यहीं रुकने के लिए कहा, काव्या ने लेंग शाउटिंग के मुंह खोलने से पहले समझाया। यह सुनकर गुमन ने आगे नहीं सोचा, लेकिन लेंग शाउटिंग को धन्यवाद दिया। शूटिंग, आपने हमारे लिए जो कुछ भी किया है उसके लिए धन्यवाद। आपका स्वागत है। वास्तव में यह निंगनिंग का दोस्त ही है जिसने तुम्हें पाया, लेंग शाउटिंग ने कहा। ठीक है, तुमने हमारी बहुत मदद की, गुमान ने उसे सांत्वना देने के लिए कहा। ठीक है, चलो अब नाश्ता करते हैं। हम बाद में टैंग परिवार के घर जाएंगे, काव्या ने कहा। क्या हमें वहां दोबारा जाने की जरूरत है? ऐसा इसलिए नहीं था क्योंकि गुमन ऐसा करने को तैयार नहीं था, बल्कि उसे समझ नहीं आया कि वे फिर से तांग परिवार के घर क्यों जाएंगे क्योंकि तांग युनफान पहले से ही जाग रहा था। ठीक है, यह थोड़ा जटिल है। योजना के कारण ही इस बार आपका अपहरण कर लिया गया। टैंग परिवार के दुश्मन हमें टैंग परिवार के बिजनेस ग्रुप के चेयरमैन पद के रास्ते से हटाना चाहते हैं। हालांकि अंकल टैंग अब जाग रहे हैं, हमें चाल को अपने उपयोग में लाना होगा और पता लगाना होगा कि इस योजना के पीछे कौन व्यक्ति है। इसलिए अंकल टैंग दिखावा करेंगे कि वह अभी भी बेहोश है और हमें हमेशा की तरह उनसे मिलने जाना है, काव्या ने कहा, लेकिन उसने यह नहीं बताया कि तांग युनफान की याददाश्त पहले ही वापस आ चुकी है। काव्या का स्पष्टीकरण सुनने के बाद गु मन को यह अविश्वसनीय और डरावना लगा। उसने सिर हिलाया और सहमति व्यक्त की, लेकिन दूसरा शब्द नहीं कहा। इस समय तांग परिवार के घर में शिनजी ने पूरी रात संघर्ष किया था, लेकिन अंत में उसने जो कुछ भी किया था उसे कबूल करने का फैसला किया। इसलिए उसने नाश्ते के बाद तांग हैफेंग को देखने के लिए कियाओ डोंग का पीछा किया। तांग युनहांग और उसकी पत्नी काम पर थे, जबकि तांग युनफान यह दिखावा कर रहा था कि वह अभी भी अपने शयनकक्ष में बेहोश है, इसलिए अब घर में केवल तांग हैफेंग ही था। कियाओ डोंग ने शिनजी को थोड़ी देर बाहर रुकने के लिए कहा और वह पहले अंदर चला गया। मास्टर टैंग, शिनजी को आपसे कुछ कहना है, उसे अंदर आने के लिए कहो, तांग हाईफेंग ने कहा और आगे नहीं सोचा। बाद में कियाओ डोंग शिनजी को अंदर ले आया। शिनजी डर और अपराधबोध से कांपते शरीर के साथ तांग हैफेंग के पास आया और फिर तेज आवाज के साथ जमीन पर घुटनों के बल बैठ गया, जिससे तांग हैफेंग आश्चर्यचकित रह गया। मास्टर टैंग, मुझे बहुत खेद है। यह मैं ही था जिसने लॉर्ड टैंग के बेहोश होने और मिस गु के साथ लॉर्ड टैंग के रिश्ते की खबर लीक की थी, शिनजी ने माफी मांगी, लेकिन स्पष्टीकरण भी दिया। मुझे ऐसा करने के लिए मजबूर किया गया था।
अगर मैंने उनकी बात नहीं मानी तो वे मेरे बेटे को मार डालेंगे। यह सुनकर तांग हाईफेंग चौंक गया, फिर जिनजी का अंतिम वाक्य सुनकर शांत होने से पहले क्रोधित हो गया। एक पिता के रूप में तांग हाईफेंग समझ गए कि शिनजी ने ऐसा क्यों किया। हालांकि शिनजी ने एक भयानक गलती की और तांग परिवार को धोखा दिया। कियाओ डोंग को अब तक नहीं पता था कि शिनजी ने काव्या और गुमान के साथ टैंग युनफान के रिश्ते को भी लीक कर दिया था। उस मामले में गुमन का अपहरण टैंग के कारण हुआ था। परिवार। हालांकि टैंग युनफान और काव्या के संबंध को अभी भी गुप्त रखा गया था, लेकिन टैंग परिवार के सभी घरेलू नौकर जानते थे कि काव्या एक साधारण लड़की नहीं हो सकती। यदि गुमन और काव्या तांग युनफान की पत्नी और बेटी थी, तो गुमान का अपहरण तांग परिवार के खिलाफ एक योजना रही होगी। मुझे बताओ, तुम्हें ऐसा करने की धमकी किसने दी? तांग हैफेंग ने शिनजी से पूछताछ की। हालांकि उनका मानना था कि वह व्यक्ति तांग डेमिंग ही होगा, फिर भी उन्हें शिनजी के मुंह से उत्तर सुनने की जरूरत थी। शिनजी को बहुत दोषी महसूस हुआ और उसने कहा, मैं नहीं जानता। मैं केवल उस व्यक्ति का फोन नंबर जानता हूँ। मुझे यह भी पता नहीं है कि यह वह है या वह, क्योंकि उस व्यक्ति ने फोन पर वॉइस चेंजर का इस्तेमाल किया था। यह सुनकर तांग हाईफेंग और कियाओ डोंग दोनों भौहें चढ़ गई। ऐसा नहीं लग रहा था कि शिनजी झूठ बोल रही थी। शिनजी ने कहा, उस व्यक्ति ने मुझे स्कूल में मेरे बेटे की एक तस्वीर भेजी और मुझे धमकी दी कि मैं उसकी मदद करूं, नहीं तो मेरे बेटे को मार दिया जाएगा। मुझे उस व्यक्ति का फोन नंबर दीजिए, तांग हाईफेंग ने कहा। जरूर, शिनजी ने तुरंत अपना फोन निकाला और टैंग हैफेंग ने कियाओ डोंग को नंबर के पीछे आईडी कार्ड की जानकारी खोजने के लिए कहा। यद्यपि आपने किसी अन्य व्यक्ति की धमकी के तहत हमें धोखा दिया है, आपने एक अक्षम्य गलती की है, तांग हाईफेंग ने कहा। शिनजी ने माफी की भीख नहीं मांगी क्योंकि वह जानता था कि यह अक्षम्य था। तांग हैफेंग ने शुरुआत में शिनजी को दंडित करने की योजना बनाई, लेकिन यह महसूस होने पर उसने छोड़ दिया कि शिनजी ने यह सब अपने बेटे के कारण किया था। ठीक है, अब टैंग परिवार के घर से बाहर निकल जाओ। यदि आप नहीं चाहते कि आपका बेटा फिर से खतरे में हो तो सिटी भी छोड़ दें। कियाओ गुआनजियांग के अपार्टमेंट में कियाओ गुआनजियांग पानी में चूहे की तरह सोफे पर सो रहा था। बिखरे बालों और सूनी आंखों के कारण वह थका हुआ और सुस्त लग रहा था। उसके मुंह के चारों ओर ठूंठ था और उसका शरीर शराब की गंध से लथपथ था। सोफे के सामने टेबल पर बियर की बोतलें भी थी। तीन दिन हो गए, लेकिन वह अभी भी जिया यिचू को नहीं ढूंढ सका। जिया यिचू का पुराना फोन नंबर भी रद्द कर दिया गया था, इसलिए वह अब निराशा में था और शराब में डूबा हुआ था। उसी क्षण पेई हेना वापस आ गई। जिया यिचू के गायब होने के बाद वह भी बुरे मूड और स्थिति में थी। जब उसने देखा कि कियाओ गुआनजियांग फिर से नशे में था तो वह तुरंत नाराज हो गई। कियाओ गुआनजियांग, क्या आप नहीं जानते कि हम बर्बाद होने वाले हैं? तुम अब भी यहाँ क्यों पी रहे हो? पीने के अलावा मैं और क्या कर सकता हूँ? मैं जिया यिचू को नहीं ढूंढ सकता, नहीं उससे संपर्क कर सकता हूँ, कियाओ गुआनजियांग गुस्से में चिल्लाया। जिया यिचू एक ऐसी कुतिया है।
जब मैं उसे पकड़ लूंगा तो मैं उसे पैसे वापस कर दूंगा। पेई हेना ने भी अपना गुस्सा जाहिर करने के लिए चिल्लाया। दिलचस्प बात यह है कि वे दोनों बर्बाद हो गए थे, लेकिन पेई हेना अभी भी जिया यिचू को वापस भुगतान करना चाहती थी। कुछ ही देर में कियाओ गुआनजियांग का फोन बजा और उसने उसे उठाया। कॉल करने वाला एक बिजनेस पार्टी था और उसने पूछा कि क्या पेई हेना एक सप्ताह के समय में फ्री है। वे उन्हें एक कार्यक्रम में गाने के लिए आमंत्रित करना चाहते थे और लाइव साउंड की मांग की। लाइव साउंड का मतलब था कि उसे लाइव गाना था। ध्वनि पुनरुत्पादन का मतलब था कि वे रिकॉर्ड किया गया गाना बजाएंगे और गायक लिपसिंग करेगा। कई आयोजनों में मेजबान बेहतर प्रभाव के लिए ध्वनि पुनरुत्पादन का उपयोग करता था और केवल तभी लाइव ध्वनि की मांग करता था जब गायक को दर्शकों के साथ बातचीत करने की आवश्यकता होती थी। हालांकि जिया यिचू ने उन्हें पहले ही छोड़ दिया था और कियाओ गुआनजियांग ने इस प्रस्ताव को स्वीकार करने की हिम्मत नहीं की क्योंकि जिया यिचू किसी भी समय उनके गंदे रहस्य को उजागर कर सकता था। ऐसा होने पर कियाओ गुआनजियांग ने झूठ बोला कि पेई हेना के पैर में गलती से चोट लग गई और उसे एक महीने तक आराम करना पड़ा। कियाओ गुआनजियांग का जवाब सुनकर पेई हेना परेशान हो गई, लेकिन वह जानती थी कि उसके पास कैमरे के सामने मंच पर लाइव गाने की क्षमता नहीं है। इससे भी बुरी बात यह थी कि वे हमेशा के लिए झूठ नहीं बोल सकते थे। राजधानी में जिया यिचू को अनुबंध पर हस्ताक्षर करने के बाद एक अच्छा अपार्टमेंट मिला था और वह बाद में अस्पताल में अपनी चोट की जांच कराने गई थी। उसके बाद जिया यिचू ने उस दवा का उपयोग करना शुरू कर दिया जो काव्या ने उसे दी थी। जब औषधि उसके निशान पर लगाई गई तो उसे काफी आराम महसूस हुआ और गंदा निशान हल्का होने लगा, जिससे वह आश्चर्यचकित रह गई। बहुत खूब, जिया यिडोंग ने इसे अपनी आंखों से लुप्त होते देखा और विश्वास नहीं कर सका कि यह वास्तविक था। यह वास्तविक है, यह वास्तविक है, जिया यिचू उत्साह में रो पड़ी। आखिरकार वह दाग से छुटकारा पा सकी और अपना सुंदर चेहरा वापस पा सकी। यह बहुत अद्भुत है। जिया यिडोंग जिया यिचू से भी अधिक उत्साहित था क्योंकि उसकी बड़ी बहन उसके परिवार की एकमात्र सदस्य थी। जिया यिचू ने अगले दिनों में अपने निशान पर औषधि लगाई और तीन दिनों के बाद निशान गायब हो गया। कुछ दिनों बाद जब जिया यिचू दोबारा कंपनी में आई तो हर कोई दंग रह गया। क्या तुम सच में जिया यिचू हो? किसी ने पूछा। वास्तव में एक निशान किसी व्यक्ति के समग्र चेहरे की विशेषताओं को प्रभावित नहीं कर सकता है, इसलिए अन्य लोग अभी भी जिया यिचू को पहली नजर में पहचान लेते हैं, लेकिन निशान बहुत तेजी से गायब हो गया, जो विश्वास से परे था। क्या आप जिया यिचू की जुड़वां बहन हैं? दूसरे व्यक्ति ने पूछा। जिया यिचू खुश थी। मैं जिया यिचू हूँ, जिसे सुनकर हर कोई फिर हैरान रह गया। क्या आपने प्लास्टिक सर्जरी करवाई है? किसी ने पूछा। हालांकि इसकी बहुत अधिक संभावना नहीं थी क्योंकि प्लास्टिक सर्जरी से ठीक होने में कम से कम कुछ महीने लग गए, लेकिन जिया यिचू केवल तीन दिनों के बाद सुंदर हो गई। मैंने नहीं किया, जिया यिचू ने कहा। जिया यिचू समझ गई कि वे सभी आश्चर्यचकित थे, लेकिन वह काव्या की अनुमति के बिना उन्हें असली कारण नहीं बताएगी, इसलिए उसने लू जियो से उसके कार्यालय में मिलने का बहाना बनाया। जब लू जियाओ ने जिया यिचू को देखा तो वह भी दंग रह गया। यह अनुचित था कि वह इतने खूबसूरत चेहरे और उत्कृष्ट गायन आवाज के साथ लोकप्रिय नहीं हो सकी। क्या आपने प्लास्टिक सर्जरी करवाई है? लू जियाओ ने भी वही सवाल पूछा।
नहीं, मैंने बॉस द्वारा दी गई औषधि का उपयोग किया, जिया यिचू ने कहा। उसे लू जियाओ से इसे छिपाने की कोई जरूरत नहीं थी। वास्तव में लू जियाओ अब काव्या के बारे में अधिक उत्सुक थी। वह अभी तक उससे नहीं मिला था, लेकिन उसका मानना था कि वह एक साधारण लड़की नहीं हो सकती। इसके अलावा काव्या लेंग शाउटिंग की प्रेमिका बनने में सक्षम थी, जो लू जियो की नज़र में एक चमत्कार था। अचानक लू जियाओ ने जिज्ञासा से पूछा, वैसे आप हमारे बॉस के बारे में कितना जानते हैं? बहुत ज्यादा नहीं। मैं उनसे बस एक बार मिला था और सिटी बी को छोड़कर राजधानी जाना और फेंगुआ एंटरटेनमेंट के लिए काम करना वास्तव में मेरे लिए एक बड़ा जुआ था, जिया यिचू ने कहा। वह खुद को बहुत भाग्यशाली महसूस करती थी कि वह काव्या से मिली और उसने अपना भविष्य बदल दिया। निःसंदेह लू जियाओ इस बारे में बहुत स्पष्ट था कि जिया यिचू किस दौर से गुजर रही थी, क्योंकि उसे अपने नेता के रूप में कियाओ गुआनजियांग से निपटने की जरूरत थी। क्या वह बहुत सुंदर है? लू जियाओ ने फिर पूछा। उसने सोचा कि लेंग शाउटिंग असाधारण रूप से सुंदर थी, इसलिए काव्या को भी सुंदर होना चाहिए। हालांकि जिया यिचू को आश्चर्य हुआ कि लू जियाओ पहले कभी काव्या से नहीं मिली थी। जिया यिचू को इतना आश्चर्यचकित देखकर लू जियाओ ने समझाया, मैं अपने बॉस से नहीं मिली क्योंकि वह हमारे बॉस का बॉयफ्रेंड था जिसने मुझे कुछ समय के लिए इस कंपनी को प्रबंधित करने का काम सौंपा था। जब मैं अपने बॉस को किसी अन्य व्यक्ति को एक योग्य प्रबंधक बनने के लिए प्रशिक्षित करने में सफलतापूर्वक मदद करता हूं, तो मेरा कार्य पूरा हो जाता है। इसके बाद उन्होंने कहा, उसके बारे में किसी को मत बताना, इसे गुप्त रखना। जरूर, मैं ऐसा नहीं करूंगा, जिया यिचू ने तुरंत कहा। ओह, आपका एजेंट पहले से ही यहाँ है। यद्यपि आप एक अच्छे गायक हैं, फिर भी आपको भविष्य में कड़ी मेहनत करने और प्रगति करने की आवश्यकता है। चूंकि आप पहले कभी मंच पर नहीं रहे हैं, इसलिए आपको इसके लिए और अधिक कौशल सीखने होंगे। चिंता न करें, हम आपके पदार्पण से पहले आपके लिए व्यापक कक्षाओं की व्यवस्था करेंगे, लू जियो ने कहा। धन्यवाद प्रबंधक लू, जिया यिचू ने कहा। टैंग डेमिंग ने सुबह झांग योंगजियान को फिर से फोन किया, लेकिन फिर भी झांग योंगजियान से संपर्क नहीं हो सका और उन्हें लगने लगा कि उनकी योजना उजागर हो सकती है। उन्होंने बाद में शिनजी को फोन किया और शिनजी ने उनकी कॉल का उत्तर दिया। शिनजी ने कहा, उन्हें गुमान कल मिला, लेकिन गुमान तांग परिवार के घर वापस नहीं गया, इसलिए मुझे विस्तृत जानकारी नहीं है। तांग हेफेंग ने उसे ऐसा कहने की अनुमति दी क्योंकि अगर शिनजी ने कॉल का जवाब नहीं दिया तो इससे संदेह पैदा होगा और शिनजी के बेटे को चोट पहुंचेगी। यह सुनकर तांग डेमिंग ने शिनजी पर विश्वास किया। जब शिनजी ने तांग परिवार का घर छोड़ा तो उसने अपनी पत्नी को फोन किया और उससे कहा कि वह अपने बेटे को आज स्कूल न भेजे और वे अपने गृहनगर वापस जा रहे हैं। जब काव्या तांग परिवार के घर के लिए निकलने वाली थी, लेंग शाउटिंग ने काव्या से कहा कि उसे जाना होगा। दरअसल लेंग शाउटिंग को सुबह सुबह एक फोन आया था, लेकिन वह तब तक नहीं गए जब तक उन्होंने उनके साथ नाश्ता नहीं किया। काव्या समझ गई कि लेंग शूटिंग को एक काम सौंपा गया है और उसे पूरा करने के लिए उसे जाना होगा। नाश्ते के बाद काव्या और गुमान लेंग शाउटिंग के साथ दरवाजे तक चले गए और लेंग शाउटिंग ने अनिच्छा से काव्या को छोड़ दिया।
शुरुआत में गुमन को विश्वास नहीं हुआ कि काव्या का इतनी कम उम्र में पहले से ही एक प्रेमी था, लेकिन जब उसने लेंग शाउटिंग को काव्या की ओर स्नेहपूर्वक देखते हुए देखा तो उसने अपना मन बदल लिया। यदि वे सिर्फ आम दोस्त हो गए तो वह उसे छोड़ने के लिए इतना अनिच्छुक नहीं होता। इसलिए एक बार लेंग शाउटिंग के चले जाने के बाद गुमान ने काव्या से गंभीरता से पूछा, निंगनिंग, क्या तुम्हें यकीन है कि शाउटिंग सिर्फ तुम्हारा दोस्त है? हर माँ को अपनी बेटी की परवाह होती थी। आयनशिप, क्योंकि युवा लड़कियां प्यार में होने पर पुरुषों द्वारा आसानी से धोखा खा सकती थी। हालांकि लेंग शाउटिंग ने गु मन पर अच्छी छाप छोड़ी थी और पिछले कुछ दिनों में उनके बीच अच्छी दोस्ती हो गई थी, फिर भी गु मन उसके बारे में बहुत कम जानता था। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि काव्या बहुत छोटी थी और गु मन उसकी सुरक्षा को लेकर चिंतित थी। काव्या एक क्षण के लिए अवाक रह गई, फिर बोली, माँ, चूंकि आपको पहले से ही संदेह है, इसलिए मैं आपसे झूठ नहीं बोलना चाहती। शूटिंग मेरा बॉयफ्रेंड है और हम एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। हम सिर्फ खेल नहीं रहे हैं। मुझे लगता है कि वह मेरे मिस्टर राइट है और हम दोनों को उम्मीद है कि हम भविष्य में किसी दिन शादी कर सकते हैं।